हेलो दोस्तों and welcome to my channel WebByte. तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा अमेजन प्राइम की वेब सीरीज ब्रीथ सीजन टू या फिर Breathe Into the Shadows के बारे में। Starring Abhishek Bachchan as Avinash Sabharwal, Amit Sadh as Kabir Sawant, Nithya Menen as Abha Sabharwal, Ivana Kaur as Siya Sabharwal, Plabita Borthakur as मेघना Verma, Saiyami Kher as Shirley, Shruti Bapna as Natasha Grewal, Rishikesh Joshi as Prakash Kamble and Shraddha Kaul as Zeba Rizvi. और इसके राइटर एंड डायरेक्टर हैं मयंक शर्मा। तो चलिए अब इसकी स्टोरी या फिर प्लॉट के बारे में जान लेते हैं। तो स्टोरी कुछ ऐसा है कि अभिषेक बच्चन उर्फ अविनाश सबरवाल एक साइकियाट्रिस्ट हैं और उनकी पत्नी है नित्या मेनन उर्फ आभा सबरवाल जो कि एक शेफ है। उन दोनों की एक बेटी है इवाना कौर उर्फ सिया सबरवाल जो कि ब्लड शुगर या फिर डायबिटीज़ की पेशेंट है, तो उनको दिन में चार बार इंसुलिन का इंजेक्शन देना पड़ता है। अब इन लोगों की ज़िंदगी बहुत ही खुशी से कट रही थी, लेकिन एक दिन अपने दोस्त के एक बर्थडे पार्टी के दौरान सिया सबरवाल कहीं गुम हो जाती हैं। अब अपने बेटी के लापता हो जाने पर अभिषेक बच्चन और नित्या मेनन पूरी तरह से टूट जाती हैं और उनको ढूंढने के लिए हर तरह की कोशिश शुरू कर देती हैं, लेकिन कहीं से भी कुछ भी पता नहीं चल पाता और इन सब में नौ महीने गुजर जाते हैं। अब नौ महीने बाद एक दिन अचानक उन लोगों के घर एक कुरियर आता है और वो लोग देखते हैं कि उन लोगों की बेटी को किसी ने एक और लड़की के साथ किडनैप करके रखा है ताकि वो उसकी बेटी की देखभाल कर सके और टाइम पे उसे इंसुलिन का इंजेक्शन दे सके। अब अपने बेटी को बचाने के लिए वो किडनैपर अभिषेक बच्चन को एक आदमी को मारने के लिए बोलता है और उस आदमी की मौत की वजह क्रोध या फिर एंगर होना चाहिए। अब अपने बेटी को बचाने की खातिर अभिषेक बच्चन उर्फ अविनाश सबरवाल उस आदमी को मारने के प्लानिंग में लग जाते हैं। अब अभिषेक बच्चन को ये पता चलता है कि ये आदमी एक जर्मोफोबिक है, यानी कि किसी भी तरह की जर्म या फिर गंदगी ये बर्दाश्त नहीं कर पाता। यहाँ तक कि ये नोटों को भी पानी में धोकर इस्तेमाल करता है, तो कुछ हो ना हो इस आदमी को कभी भी कोरोना वायरस नहीं हो सकता। तो अभिषेक बच्चन उसके चारों तरफ कचरा और गंदगी फैलाकर उसे गुस्सा दिला देते हैं। अब इसके बाद वो एक दिन धोखे से उन्हें एक कचरा फेंकने के जगह पर ले जाकर मार डालते हैं। अब यहाँ पर एंट्री होती है अमित साध की, जो क्राइम ब्रांच के एक स्पेशल ऑफिसर हैं और वो इस मर्डर केस को इन्वेस्टिगेट करने लग जाते हैं। अब इधर वो किडनैपर अविनाश और आभा सबरवाल को एक दूसरा कुरियर भेज के एक लड़की को मारने के लिए बोलता है और उस लड़की की मरने की वजह होना चाहिए लस्ट या फिर हवस। लेकिन अभिषेक बच्चन को पता चलता है कि वो लड़की एक समलैंगिक है या फिर लेस्बियन है, तो उनके जगह उनकी पत्नी आभा उर्फ नित्या मेनन उसके साथ दोस्ती करके उसे अपने प्यार के जाल में फंसाने में लग जाती है और एक दिन मौका पकड़ लस्ट या फिर हवस के जरिए अपने पति के साथ मिलकर उन्हें मार डालती है। इसी बीच अभिषेक बच्चन को यह पता चल जाता है कि वो किडनैपर रावण के दस सिरों के दस इमोशन जैसे कि एंगर, लस्ट, फियर, यही कॉन्सेप्ट के तहत उनसे ये सब मर्डर करवा रहा है। अब तीसरे विक्टिम का फोटो देखकर अविनाश उसे पहचान लेता है क्योंकि वो उसी का क्लासमेट हुआ करता था। और सिर्फ वही नहीं, दूसरी विक्टिम नताशा को भी वो एक टाइम पे जानता था। और इससे अभिषेक बच्चन को यह समझ में आ जाता है कि किडनैपर जो कोई भी है, वो उनके पास्ट से जुड़ा हुआ है और वो उनके बारे में बहुत कुछ जानता है। अब यहाँ पर उनकी पास्ट की कहानी दिखाई गई है, जहाँ पर एक बस एक्सीडेंट के दौरान उनकी माता पिता की मौत हो जाने के बाद वो नैनीताल के एक स्कूल में वहाँ के प्रिंसिपल के निगरानी में पढ़ाई करते हुए दिखाए गए हैं। लेकिन स्कूल के दूसरे बच्चे उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं और उनका मजाक उड़ाते रहते हैं और इन सबसे परेशान होकर वो दूसरे लड़कों के साथ आए दिन लड़ाई या फिर मारपीट करने लग जाते हैं। अब ये सब देख के उनके प्रिंसिपल सर उनको एक दिन एक साइकेट्रिस्ट के पास ले जाते हैं और इसी दौरान उनको पता चलता है कि अविनाश को स्प्लिट पर्सनालिटी डिसऑर्डर या फिर डिसएसोसिएटिव आइडेंटिटी डिसऑर्डर है और उसके अंदर जे नाम का एक दूसरा पर्सनालिटी पनप रहा है और वही उसको ये सब करवा रहा है। अब अविनाश जे बन के जो कुछ भी करता है उसके बारे में उसे कुछ भी पता नहीं चलता और ना ही उसके बारे में उसे कुछ याद रहता है। लेकिन जे को अविनाश के बारे में सब कुछ पता है और अविनाश के कमजोरियों ने ही जे को जन्म दिया है। उसके बाद अविनाश के प्रिंसिपल जे को अपना बेटा मान लेते हैं और जे भी उनको पा कहने लगता है। तो प्रिंसिपल सर अविनाश के दूसरे पर्सनालिटी जे को हमेशा उसको प्रोटेक्ट करने और उसे हेल्प करने को बोलते हैं, क्योंकि अविनाश बहुत कमज़ोर है और ज़िंदगी में सक्सेसफुल होने के लिए उसे जे की ज़रूरत होगी। अब इसके बाद बहुत साल बीत जाते हैं और अविनाश अपना पढ़ाई कंप्लीट करके एक सक्सेसफुल साइकेट्रिस्ट बन जाते हैं। अब उसके बाद एक दिन जब अविनाश अपने प्रिंसिपल सर के आखिरी पलों में उनसे मिलने जाते हैं तो उनके प्रिंसिपल सर उनको अपने अंदर छुपे हुए जे के बारे में बताते हैं और बोलते हैं, अब तुम्हें जे की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब तुम कमज़ोर नहीं रहे, अब तुम एक सक्सेसफुल आदमी बन गए हो। अब ये सब अविनाश की जगह जे सुन लेता है और ये बोलता है कि मैंने आज तक कुछ भी पाया नहीं है, हमेशा ही सब कुछ खोया है। मैंने अविनाश का दुख, दर्द और उसकी सारी बुराइयां अपने अंदर ले लिया ताकि वो एक अच्छी और हैप्पी लाइफ जी सके, लेकिन उसके बदले में मुझे तो कुछ भी नहीं मिला और जिनको मैं अपने पिता समान समझता था वो भी आज मुझे ठुकरा रहा है। तो वो आज के बाद अविनाश को भी वो सारे इमोशन और दुख दर्द का सामना करवाएगा जिन सबसे आज तक वो उसे बचाता आया है, ताकि एक दिन अविनाश भी बिल्कुल उसके तरह बन जाए और उसके वजूद को पूरी तरह से अपना ले। तो जे ने ही अविनाश के बेटी को किडनैप किया है और उसने ही रावण के दस सिर के दस इमोशन जैसे क्रोध, हवस, भय, इसको हथियार बनाकर अविनाश के जरिए एक के बाद एक कत्ल करवा रहा है और अपने साथ हुए अन्याय का बदला ले रहा है, क्योंकि उसे लगता है रावण के जो दस सिरों के दस इमोशंस हैं वो किसी की वीकनेस नहीं है, बल्कि वही एक आदमी के सबसे बड़े स्ट्रेंथ है। अब इसके बाद जब अविनाश को अपने अंदर के दूसरे पर्सनालिटी जे के बारे में पता चलता है तो वो क्या करता है या फिर जे को अपने काबू में कर पाता है कि नहीं, और आखिर में क्या पुलिस इन हत्याओं की सच जान पाते हैं कि नहीं। और जब अविनाश की पत्नी और बेटी को उनकी इस दूसरी पर्सनालिटी के बारे में पता चलता है तो वो लोग क्या करते हैं, ये सब जानने के लिए आपको ये वेब सीरीज़ देखनी पड़ेगी। तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं ये एक सस्पेंस थ्रिलर टाइप की वेब सीरीज़ है जो डिसएसोसिएटिव आइडेंटिटी डिसऑर्डर और रावण के दस सिरों के दस इमोशन के कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है। कुछ साल पहले अभिषेक बच्चन ने रावण नाम की एक फिल्म की थी और अब ये वेब सीरीज़ भी उसी पर बेस्ड है। तो ऐसा कह सकते हैं फिल्म हो या वेब सीरीज़, ये रावण कहीं पर भी उनका पीछा ही नहीं छोड़ता या फिर वो रावण के कॉन्सेप्ट से कुछ ज़्यादा ही ऑब्सेस्ड हैं। इसके टोटल बारह एपिसोड हैं और एक सस्पेंस थ्रिलर वेब सीरीज होने के बावजूद पांचवें एपिसोड के बाद ही ये रिवील कर दिया जाता है कि असली किडनैपर कौन है और उसकी वजह से लगभग सभी को ये समझ में आ जाता है कि आगे क्या होने वाला है। तो ये बाकी वेब सीरीज़ देखने का मज़ा पूरी तरह से किरकिरा कर देता है और यही इस वेब सीरीज़ की सबसे बड़ी खामी है। अब वैसे भी जो लोग अभिषेक बच्चन के फ़ैन हैं और उनके वॉइस को पहचानते हैं, उनको तो पहले एपिसोड में ही भनक लग जाता है कि किडनैपर का आवाज़ अभिषेक बच्चन की आवाज़ के साथ काफ़ी मिलता जुलता है। तो मेरे हिसाब से इस वेब सीरीज़ के बीच में अगर उस स्प्लिट पर्सनालिटी डिसऑर्डर को दिखाते और एकदम आखिर के एक दो एपिसोड में अगर किडनैपर की आइडेंटिटी रिवील करते तो ये वेब सीरीज़ देखने में और भी इंटरेस्टिंग लगता। लेकिन इन सब के बावजूद इस वेब सीरीज़ की star cast, acting, direction and background music ये सारे ही बहुत ही अच्छे हैं, जिसकी वजह से ये एक वेब सीरीज़ नहीं बल्कि एक फिल्म जैसा लगता है और देखने में अच्छा लगता है। तो चलिए अब इस वेब सीरीज़ के एक्टर्स के बारे में जान लेते हैं। तो पहले बात करते हैं अभिषेक बच्चन के बारे में, जिन्होंने डॉक्टर अविनाश सभरवाल और उनके ऑल्टर ईगो जे इन दोनों का ही किरदार निभाया है। अब चाहे कोई कुछ भी कहे, लेकिन वो एक अच्छे एक्टर हैं, बस फिल्मों के मामले में उनका लक थोड़ा ख़राब था तो इसीलिए वो उतना सक्सेसफुल एक्टर नहीं बन पाए। ऐसा लगता है कि उन्होंने दुनिया के सबसे खूबसूरत लड़की के साथ शादी करके कोई गुनाह कर लिया है और इसी बात का बदला शायद दुनिया उनसे ले रहा है। उनका परफॉर्मेंस ही इस वेब सीरीज़ के सबसे खास बातों में से एक है और वो बहुत सालों बाद किसी फिल्म या फिर वेब सीरीज़ में नजर आए हैं तो उनको देखकर भी बहुत अच्छा लगता है। लेकिन वो कैसे या फिर किस चीज़ की वजह से अचानक से अविनाश से जे बन जाते हैं और फिर से जे से अविनाश बन जाते हैं, उस चीज़ को क्लियरली नहीं दिखाया गया है और इसकी वजह से थोड़ा कन्फ्यूजन क्रिएट होता है। उसके बाद नित्या मेनन, जिन्होंने आभा सबरवाल का किरदार निभाया है। अब सबको पता है वो एक बहुत ही अच्छी एक्ट्रेस हैं, तो उन्होंने अपने रोल को बहुत ही बखूबी से अदा किया है। खास तौर पे इमोशनल सीन्स में, जैसे कि अपने बेटी को खो देने के बाद एक माँ का जो दर्द है वो उन्होंने अपने एक्टिंग के ज़रिए बहुत ही अच्छी तरीके से दिखाया है। उसके बाद अमित साध, जिन्होंने इंस्पेक्टर कबीर सावंत का किरदार निभाया है और उन्होंने भी अपने एक rough and tough no nonsense type के पुलिस इंस्पेक्टर के किरदार को बहुत ही अच्छी तरीके से निभाया है। और आखिर में सैयामी खेर, जिन्होंने अविनाश के ऑल्टर ईगो जे के गर्लफ्रेंड सरली का किरदार निभाया है। उनका रोल इस वेब सीरीज में बहुत ही छोटा है और उन्होंने अपने रोल को ठीक ठाक ही निभाया है। अब जिन लोगों की इसकी एंडिंग समझ में ना आया हो, उन लोगों को मैं बता दूं कि आखिर में अविनाश अपने अंदर के जे के ऊपर कंट्रोल पाने की जगह उल्टा जे की पर्सनैलिटी अविनाश पे हावी हो जाता है और वो पूरी तरह अविनाश को कंट्रोल करने लगता है और वो अपनी गर्लफ्रेंड सरली के मदद से उस मेंटल असाइलम से भागने की प्लानिंग शुरू कर देता है। तो दोस्तों, ये था web series Breathe into the Shadows के सारे डिटेल्स। तो अगर आपने इस वेब सीरीज़ को देखा है तो आपकी इसके बारे में क्या राय है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को देखने के लिए सभी को धन्यवाद।